नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं Prince Computer Center के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, इस video में हम ms word 2013 के insert Ribbon tab के बारे में बात करेंगे और insert Ribbon tab में ए टू जेड सभी कमांडें देखने वाले हैं। इसके बाद में आपको कोई भी video देखने की जरूरत नहीं है। ms word में जो भी insert Ribbon tab होता है उसकी सभी कमांडें हम कंप्लीट करने वाले हैं, जैसे कवर पेज का यूज़ करना, ब्लैंक पेज का यूज़ करना, टेबल इंसर्ट करना, पिक्चर इंसर्ट करना, शेप इंसर्ट करना, स्मार्ट आर्ट इंसर्ट करना, इसके अलावा हाइपरलिंक डालना, बुकमार्क डालना, क्रॉस रेफरेंस का यूज़ करना, इसके अलावा हेडर फुटर का यूज़ है, क्विक आर्ट का यूज़ है, टेक्स्ट बॉक्स का यूज़ करना, सिग्नेचर लाइन डालना, ऑब्जेक्ट का यूज़ करना और सिंबल का यूज़ करना। तो इस प्रकार अपन सभी कमांडें इस video में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले insert Ribbon tab में एक नंबर ग्रुप आता है पेज ग्रुप, और पेज ग्रुप में एक नंबर कमांड आती है कवर पेज। तो कवर पेज का यूज होता है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट बना रहे हो उस डॉक्यूमेंट में फर्स्ट पेज बनाना। जैसे किसी बुक या नोटबुक का अपन फर्स्ट पेज बनाना चाहते हैं तो उसको बोलते हैं कवर पेज। अब कवर पेज बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे कवर पेज पे क्लिक करना है और किस स्टाइल में आप कवर पेज बनाना चाहते हो उस स्टाइल को सेलेक्ट करना है। मान लो अपन इस स्टाइल में बनाना चाहते हैं या किसी भी स्टाइल में आप कवर पेज बनाना चाहते हो उस पर क्लिक कर दो तो वो स्टाइल सेलेक्ट हो जाएगी। और आपको जिस कंपनी या किसी कंप्यूटर सेंटर का कवर पेज बनाना है, किसी स्कूल के नाम से कवर पेज बनाना है तो उसका डेटा यहाँ पे इंसर्ट करना होता है। जैसे मान लो अपन डॉक्यूमेंट का टाइटल यहाँ पे टाइप कर रहे हैं, जैसे अपन ms word से संबंधित बना रहे हैं तो यहाँ पे टाइप कर देते हैं अपन ms word. उसके बाद में अपन सबटाइटल टाइप कर सकते हैं, जैसे मान लो अपन यहाँ पे टाइप कर सकते हैं insert Ribbon tab. उसके बाद में अपन को डेट एंड टाइम डालना होता है कि आज की डेट डालनी है तो अपन यहाँ पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और टुडे पे क्लिक कर देंगे तो आज की डेट अपने आप आ जाएगी ऑटोमेटिक। उसके बाद में अपन नीचे जाते हैं तो आपने जो भी बुक बनाई है या नोटबुक बनाई है उसके बारे में कोई डिटेल अपन यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। इसके अलावा सबसे ऊपर जाना है और आपको कंपनी का नाम टाइप करना है। यहाँ पे किसी भी कंपनी के नाम से आप कवर पेज बना रहे हो तो वो आप कंपनी का नाम टाइप कर सकते हो यहाँ पे। जैसे मान लो अपन यहाँ पे कर देते हैं Prince Computer Center. उसके बाद में ये अपना कवर पेज तैयार हो गया। अब आप इसकी साइज कम करके यहाँ से चेक कर सकते हो कि किस प्रकार अपना कवर पेज बना है। उसके बाद में आपने जो भी कवर पेज बनाया है उस कवर पेज की स्टाइल भी यहाँ से अपन वापस चेंज कर सकते हैं। मान लो अपन को इस स्टाइल में कवर पेज चाहिए तो इस स्टाइल में अपन कवर पेज तैयार कर सकते हैं, या मान लो आपको और भी कोई स्टाइल लेना है तो आप यहाँ से स्टाइल चेंज कर सकते हो।
उसके बाद में नेक्स्ट कमांड मिलती है अपन को ब्लैंक पेज। ब्लैंक पेज का यूज होता है खाली पेज लेने के लिए। अब मान लो अपन ने यहाँ पे कवर पेज बना लिया, उसके बाद में अपन को डॉक्यूमेंट तैयार करना है, तो सबसे पहले एक नया पेज लेना होता है। तो उसके लिए कहाँ पर अपन को नया पेज लेना है वहाँ पे पहले क्लिक करना होता है। मान लो यहाँ पे अपन को नया पेज चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ब्लैंक पेज पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज इंसर्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ रहा है थ्री ऑफ थ्री, मतलब अपने पास में अभी तीन पेज है। अपन को और भी कोई पेज इंसर्ट करना हो ब्लैंक पेज, तो यहाँ से ब्लैंक पेज पे क्लिक कर सकते हैं और एक पेज इंसर्ट हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है पेज ब्रेक। पेज ब्रेक का यूज होता है कि आप जो भी डॉक्यूमेंट टाइप कर रहे हो या कोई भी पैराग्राफ टाइप कर रहे हो उसके बीच में ब्रेक डालना। तो अपन को पेज ब्रेक लेने के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक कमांड लगा लेते हैं जिससे अपना पैराग्राफ टाइप होता है बराबर आर ए एन डी। उसके बाद में अपन को छोटा कोष्टक लगाना और इंटर दबाना है। तो यहाँ पे अपने पास में चार पांच पैराग्राफ इंसर्ट हो गए। अब मान लो अपन चाहते हैं कि यहाँ पे अपना कर्सर है और इस कर्सर से आगे का मैटर दूसरे पैराग्राफ में चला जाए या दूसरे पेज में चला जाए और जहाँ पे अपना कर्सर है उससे पहले का मैटर इसी पेज में रह जाए, तो उसको बोलते हैं पेज ब्रेक। तो जहाँ पर आपको इंसर्ट करना है पेज ब्रेक वहाँ पे कर्सर को ले जाएंगे और यहाँ से पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे। तो जैसे अपन पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे, देखो अपना जहाँ पे कर्सर था उससे आगे का मैटर दूसरे पेज में आ गया और जहाँ पर कर्सर था उससे पहले का मैटर उसी पेज में रह गया। तो इस प्रकार अपन पेज ब्रेक का यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार अपन पेज ग्रुप का अपन यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ग्रुप आता है टेबल। टेबल ग्रुप का यूज होता है अपने डॉक्यूमेंट में अलग अलग तरीके से अपन टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। तो दो तीन तरीके से अपन टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लो अपन को यहाँ पे टेबल इंसर्ट करनी है तो यहाँ पे एक तो अपन ड्रॉ करके टेबल इंसर्ट कर सकते हैं कि कितने रो और कितने कॉलम चाहिए, वो अपन रो और कॉलम की संख्या गिन के यहाँ पे क्लिक करेंगे तो टेबल इंसर्ट हो जाएगी। उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आता है कि अपन यहाँ से insert Ribbon tab में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से insert table, मतलब यहाँ पे रो और कॉलम की संख्या देनी होती है, कितनी रो चाहिए कितने कॉलम चाहिए वो यहाँ पे टाइप कर दो और यहाँ से ओके कर दो, तो उतने रो और उतने कॉलम की यहाँ पे टेबल इंसर्ट हो जाएगी। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आता है ड्रॉ टेबल, मतलब अपन माउस की सहायता से ड्रॉ कर सकते हैं कि मान लो यहाँ पे अपन को एक कॉलम और चाहिए तो अपन यहाँ पे देखो एक कॉलम और ऐड कर सकते हैं, एक रो चाहिए तो रो ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट कमांड आती है यहाँ पे कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल। ये कमांड हाईलाइट तब होती है जब आप किसी भी टेक्स्ट को या किसी भी पैराग्राफ को सेलेक्ट करोगे। मान लो अपन इन दो तीन पैराग्राफ को अपन सेलेक्ट करते हैं और इनको टेबल में चेंज करते हैं, तो उसके लिए पैराग्राफ को सेलेक्ट करना है, फिर टेबल पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे देखो ये कमांड हाईलाइट हो जाएगी और क्लिक करना है आपको कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल पे। अब आप जैसे ही इस पे क्लिक करोगे और ओके करोगे तो यहाँ पे देखो आपके पास में जितने भी पैराग्राफ थे वो सारे टेबल में चेंज हो गए। इस प्रकार अपन कन्वर्ट कर सकते हैं टेक्स्ट को टेबल में। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है यहाँ पे एक्सेल स्प्रेडशीट, मतलब एक्सेल में से कोई भी शीट इंसर्ट करना हो तो यहाँ से एक्सेल स्प्रेडशीट का यूज कर सकते हैं। और नेक्स्ट ऑप्शन आता है क्विक टेबल, मतलब पहले से बनाई गई टेबल की कुछ फॉर्मेटिंग होती है, जैसे मान लो यहाँ पे कैलेंडर है या कोई और भी फॉर्मेटिंग वगैरह अपन को लेनी है तो यहाँ से अपन इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लो ये कैलेंडर अपन को लेना है तो यहाँ से अपन इंसर्ट कर सकते हैं इस प्रकार टेबल। क्विक टेबल का यूज यही होता है कि आप जल्दी से कोई टेबल की फॉर्मेटिंग इंसर्ट कर सकते हो और उसमें चेंजेस कर सकते हो। तो इस प्रकार अपन टेबल ग्रुप का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है यहाँ पे इलिस्ट्रेशन ग्रुप। इलिस्ट्रेशन ग्रुप में एक नंबर ऑप्शन आता है पिक्चर। पिक्चर का यूज होता है कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट बना रहे हो, कोई भी रिज्यूम बना रहे हो तो उसमें आपको पिक्चर इंसर्ट करना है तो अपन पिक्चर कमांड की सहायता से पिक्चर ला सकते हैं। अगर ऑफलाइन लाना है तो यहाँ से पिक्चर पे क्लिक करेंगे और ऑनलाइन पिक्चर डाउनलोड करना है तो यहाँ से अपन इंसर्ट कर सकते हैं। तो अपन ऑफलाइन पिक्चर माई कंप्यूटर से लेंगे तो पिक्चर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपकी कहाँ पे पिक्चर है उस पिक्चर को सेलेक्ट करना होता है और इंसर्ट करना होता है, या आप उस पिक्चर पे डबल क्लिक कर सकते हो तो वो भी इंसर्ट हो जाएगी। तो इस प्रकार अपन यहाँ पे देखो ms word में पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है यहाँ पे शेप। शेप का मतलब होता है कोई भी आकृति बनाना। तो अपन कोई भी आकृति बनाना चाहते हैं तो शेप पे क्लिक करेंगे। यहाँ से किस प्रकार की आकृति बनाना है वो आकृति सबसे पहले सेलेक्ट करना है। मान लो अपन को इस प्रकार का शेप चाहिए या रेक्टेंगल शेप चाहिए या कोई लाइन चाहिए तो वो भी अपनी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लो इस प्रकार का शेप चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे। अब कहाँ पे आपको आकृति बनानी है वहाँ पे आपको ड्रॉ करना होता है। तो इस प्रकार अपन कोई भी शेप बना सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है स्मार्ट आर्ट। स्मार्ट आर्ट का यूज होता है कि कोई भी कंडीशन वगैरह अपन को दर्शानी है, जैसे मान लो कंप्यूटर के प्रकार दर्शाने हैं तो वो अपन स्मार्ट आर्ट की सहायता से दर्शा सकते हैं। उसके लिए आपको स्मार्ट आर्ट पे क्लिक करना है। किस प्रकार की स्टाइल में आप कंडीशन दिखाना चाहते हो, किस प्रकार की स्टाइल में आप आर्ट को लगाना चाहते हो, वो आर्ट आपको सेलेक्ट करना है। मान लो आपको कंप्यूटर के प्रकार दिखाने इस प्रकार की कंडीशन में, या मान लो आपको दिखाने इस प्रकार की कंडीशन में, तो इस पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे यहाँ से। उसके बाद में आपको कंप्यूटर के प्रकार यहाँ पे टाइप करने होते हैं। ये जो भी आपके सामने शेप आई है इसको आप डिलीट कर सकते हो। मान लो यहाँ पे अपन टाइप कर देते हैं कंप्यूटर। अब कंप्यूटर के कितने प्रकार होते हैं वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। जैसे मान लो एक नंबर अपन ने कर दिया यहाँ पे डिजिटल कंप्यूटर, उसके बाद में दो नंबर अपन ने यहाँ पे कर दिया जैसे एनालॉग कंप्यूटर, उसके बाद में तीन नंबर कर दिया अपन ने हाइब्रिड।
अब ये नेक्स्ट है, इसको डिलीट भी कर सकते हैं अपन और कहीं पे एडजस्ट भी कर सकते हैं। डिलीट करना हो तो इसको सेलेक्ट करेंगे और डिलीट की दबाएंगे तो इस प्रकार अपन डिलीट कर सकते हैं। तो ये कंप्यूटर के प्रकार हो गए। तो इस प्रकार कोई भी स्थिति वगैरह दर्शानी हो तो अपन स्मार्ट आर्ट का यूज करते हैं। और नेक्स्ट ऑप्शन आता है चार्ट, मतलब कोई भी टेबल और टेबल को चार्ट के रूप में दर्शाना है तो अपन चार्ट की सहायता से अपन कोई भी टेबल को दर्शा सकते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे कोई भी अपनी टेबल है और उस टेबल को चार्ट में चेंज करना है तो पहले चार्ट पे क्लिक करेंगे। किस प्रकार का चार्ट आप बनाना चाहते हो, मान लो कॉलम चार्ट बनाना चाहते हो, लाइन चार्ट बनाना चाहते हो, पाई चार्ट बनाना चाहते हो, वो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। अब आपके सामने एक साइड में टेबल ओपन हो जाएगी और एक साइड में चार्ट ओपन हो जाएगा। अब मान लो आपको कोई भी चेंजेज करने हैं इसमें, जैसे मान लो यहाँ पे जो थर्ड है या फोर्थ है इसमें कोई भी बदलाव करना है तो आप क्या करोगे, उस पर क्लिक करोगे और इसकी जगह अपन जैसे दो कर देते हैं या तीन कर देते हैं तो देखना अपने आप चार्ट में बदलाव हो जाएगा। जैसे अपन टेबल में बदलाव करते हैं तो वो अपने आप चार्ट में बदलाव हो जाता है। तो इस प्रकार अपन कोई भी टेबल को चार्ट के रूप में दर्शा सकते हैं। उसके बाद में ऑप्शन आता है स्क्रीनशॉट। तो स्क्रीनशॉट का यूज होता है कोई भी फोटो वगैरह अपन को क्रॉप करनी हो या मान लो स्क्रीन की कोई भी फोटो लेनी हो तो अपन स्क्रीनशॉट की सहायता से ले सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फोटो इंसर्ट हो जाएगी। उसके बाद में जो insert Ribbon tab में इंपॉर्टेंट ग्रुप है वो है लिंक ग्रुप। अब लिंक ग्रुप में एक नंबर कमांड आती है हाइपरलिंक, और हाइपरलिंक का यूज होता है जैसे मान लो अपन कोई भी डॉक्यूमेंट टाइप कर रहे हैं या पैराग्राफ टाइप कर रहे हैं, उसमें किसी भी वर्ड से संबंधित अपन को इन्फॉर्मेशन दिखानी हो, जैसे कोई फोटो दिखानी हो या उस वर्ड से संबंधित अपन को कोई नेट का लिंक देना हो तो वो भी अपन दे सकते हैं। तो किस प्रकार अपन हाइपरलिंक का यूज करते हैं उसके लिए सबसे पहले अपन पैराग्राफ टाइप करेंगे। पैराग्राफ टाइप करने के बाद में जिस वर्ड से संबंधित आपको इन्फॉर्मेशन दिखानी हो या हाइपरलिंक ऐड करना हो उस पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हाइपरलिंक पे क्लिक करेंगे। हाइपरलिंक पे क्लिक करने के बाद में ऑप्शन आते हैं यहाँ से कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट दिखाना। जैसे मान लो अपन कोई भी फोटो यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और ये फोटो ओपन होनी चाहिए हाइपरलिंक के रूप में, तो इसको सेलेक्ट कर देंगे और ओके कर देंगे। अब देखो आपने जितना एरिया सेलेक्ट किया था वो हाइपरलिंक हो गया। जैसे अपन को हाइपरलिंक ओपन करना है तो कंट्रोल के साथ में क्लिक करना होता है। जैसे अपन कंट्रोल के साथ में क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आ रहा है कि इसको ओपन करना है तो यस करो, तो अपन यस करते हैं। जैसे अपन यस करेंगे तो आपके सामने जो डॉक्यूमेंट ऐड किया था या जो हाइपरलिंक ऐड किया था वो फोटो यहाँ पे ओपन हो रही है। तो इस प्रकार अपन कोई भी नेट पे कोई भी सर्च करते हैं, एक साइड से दूसरी साइड पे जाते हैं तो उसको बोलते हैं हाइपरलिंक। तो इस प्रकार ms word में भी कोई भी पैराग्राफ से कोई भी डॉक्यूमेंट लिंक कर सकते हैं या कोई भी फोटो लिंक कर सकते हैं हाइपरलिंक के माध्यम से। नेक्स्ट ऑप्शन आता है बुकमार्क। अब बुकमार्क का यूज होता है, मान लो अपन कोई भी पैराग्राफ टाइप कर रहे हैं और वो स्कूल से संबंधित है, दूसरा पैराग्राफ अपन टाइप कर रहे हैं वो कंप्यूटर सेंटर से संबंधित है, तो उनको याद रखना हो तो उसको बोलते हैं बुकमार्क। अब कैसे बुकमार्क ऐड करते हैं, सबसे पहले उस पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लो जो पैराग्राफ आपको याद रखना है। जैसे मान लो ये पैराग्राफ अपने स्कूल के नाम से याद रखना चाहते हैं तो पैराग्राफ को सेलेक्ट करेंगे, बुकमार्क पे क्लिक करेंगे और यहाँ से नाम लगा दो जिस नाम से अपन बुकमार्क ऐड करना चाहते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे नाम लगा दिया अपन ने स्कूल।
अब यहाँ से ऐड करना है और जैसे अपन ऐड करेंगे तो वो बुकमार्क ऐड हो गया। नेक्स्ट पैराग्राफ अपन सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे नाम लगाते थे सेंटर, या लगा देते हैं कोचिंग। तो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे नाम लगा दिया आपने सेंटर और यहाँ से ऐड कर दिया। अब अपन ms word में कहीं पे भी काम कर रहे हैं और सेंटर से संबंधित कोई डिटेल देखनी है या स्कूल नाम से अपन ने पैराग्राफ सेलेक्ट किया था वो देखना है तो अपन बुकमार्क पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कौन सा पैराग्राफ देखना है उसको सेलेक्ट करेंगे और गो टू करेंगे। तो जैसे आप गो टू करोगे तो वो पैराग्राफ अपने आप सेलेक्ट हो जाएगा। मान लो सेंटर वाला देखना है तो उसको सेलेक्ट करो और गो टू कर दो तो वो पैराग्राफ अपने आप सेलेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार अपन बुकमार्क का यूज कर सकते हैं और हाइपरलिंक का यूज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट कमांड आती है क्रॉस रेफरेंस। क्रॉस रेफरेंस का यूज होता है कि जो भी आपने बुकमार्क ऐड किया है उस बुकमार्क को हाइपरलिंक की तरह ओपन करना। तो उसके लिए सबसे पहले क्रॉस रेफरेंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे टाइप पे आके बुकमार्क पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने बुकमार्क बनाए थे वो बुकमार्क यहाँ पे दिखा रहा है। जैसे मान लो स्कूल एक, एक तो दिखा रहा है स्कूल नाम से, एक दिखा रहा है सेंटर नाम से। अब कौन सा पैराग्राफ ऐड करना चाहते हो वो सेलेक्ट कर लो और यहाँ से इंसर्ट कर दो। अब यहाँ से क्लोज करना है। अब देखो लास्ट में ऑप्शन आ गया हाइपरलिंक का। अब आप यहाँ पे जैसे ही कंट्रोल के साथ में क्लिक करोगे तो आपका कर्सर वहां पे चला जाएगा जहाँ पे स्कूल नाम से बुकमार्क बना हुआ है। देखो कर्सर यहाँ पे आ गया। तो इसको बोलते हैं क्रॉस रेफरेंस। क्रॉस रेफरेंस का यूज तभी होता है जब अपन पहले बुकमार्क बनाते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आता है कमेंट ग्रुप। कमेंट ग्रुप में एक ही कमांड है, कमेंट डालना। अपन किसी भी पैराग्राफ से संबंधित कमेंट इंसर्ट करना चाहते हैं तो पैराग्राफ सेलेक्ट करेंगे और कमेंट पे क्लिक करेंगे तो उससे संबंधित कोई भी कमेंट अपन यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे अपन ने कर दिया प्रिंस, या मान लो अपन दूसरे पैराग्राफ पे कोई कमेंट डालना चाहते हैं तो पैराग्राफ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे टाइप कर सकते हैं जैसे स्कूल। तो इस प्रकार अपन कमेंट कर सकते हैं। कमेंट ग्रुप के बाद में ऑप्शन आता है हेडर एंड फुटर ग्रुप। तो एक नंबर ऑप्शन आता है हेडर एंड फुटर ग्रुप में हेडर कमांड, और हेडर कमांड का यूज होता है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट बना रहे हो उसको हेडिंग देना। हेडिंग लगाने के लिए अपन को हेडर पे क्लिक करना है और किस स्टाइल में आप हेडर लगाना चाहते हो वो एरिया सेलेक्ट करना है। मान लो इस स्टाइल में लगाना है या तीन जगह हेडर लगाना है, दो जगह लगाना है, किस स्टाइल में आपको हेडर लगाना है उस पर क्लिक कर दो स्टाइल पे, और यहाँ पे डॉक्यूमेंट का टाइटल टाइप करना है। जैसे मान लो अपन यहाँ पे टाइप कर देते हैं ms word. जैसे मान लो अपन यहाँ पे टाइप कर देते हैं ms word. अब आपने जितने भी डॉक्यूमेंट बनाए, जितने भी पेज इंसर्ट किए, हर पेज पे आपको नाम मिलेगा ms word. यहाँ पे देखो दो तीन पेज है अपने पास में, हर पेज में आपको नाम मिल रहा है ऊपर ऊपर ms word. तो जैसे अपन ने हेडर इंसर्ट किया उसी प्रकार अपन फुटर भी इंसर्ट कर सकते हैं। फुटर इंसर्ट करने के लिए फुटर पे क्लिक करना है, किस स्टाइल में आप फुटर लगाना चाहते हो वो स्टाइल सेलेक्ट करो और ओके करो, और जो भी फुटर में आपको टाइप करना है वो टाइप कर सकते हो। जैसे मान लो अपन यहाँ पे टाइप कर देते हैं साइन, जैसे सबके सिग्नेचर आते हैं लास्ट में तो साइन पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ से क्लोज हेडर एंड फुटर कर देते हैं। अब देखो जितने भी डॉक्यूमेंट है उनके लास्ट में ऑप्शन आ रहा है साइन का। तो इस प्रकार अपन हेडर और फुटर इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट कमांड आती है insert Ribbon tab में पेज नंबर, मतलब जो भी आप पेज ले रहे हो उन पेज का पेज नंबर दिखाना चाहते हो तो पेज नंबर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपन पेज नंबर दिखा सकते हैं। जिस स्टाइल में पेज नंबर दिखाना हो वो स्टाइल सेलेक्ट कर लो। सबसे पहले अपन को पेज नंबर ऊपर दिखाना है या नीचे दिखाना है वो इस एरिया सेलेक्ट करना है, किस प्रकार पेज नंबर लगाना है वो सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। फिर अपन क्लोज हेडर एंड फुटर करेंगे तो यहाँ से जितने भी पेज है हर पेज पे पेज नंबर शो कर रहे हैं। तो इस प्रकार अपन insert Ribbon tab में हेडर और फुटर ग्रुप का यूज कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है टेक्स्ट ग्रुप, और टेक्स्ट ग्रुप में एक नंबर कमांड आती है टेक्स्ट बॉक्स। सबसे ज़्यादा यूज होता है ms word में। जैसे मान लो अपन कोई भी डॉक्यूमेंट बना रहे हैं, कोई भी रिज्यूम बना रहे हैं और अपन को कहीं पे भी नाम लिखना हो, जैसे मान लो यहाँ पे इस कोने में नाम लिखना है या मान लो इस कोने में नाम लिखना है, तो ऐसे तो अपन टाइप नहीं कर सकते, तो उसके लिए अपन को लेना होता है टेक्स्ट बॉक्स। अब अपन सबसे पहले टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स करेंगे। इनमें से भी आप कोई भी स्टाइलिश टेक्स्ट बॉक्स ले सकते हो। अगर इनमें से आप नहीं लेना चाहते हो तो यहाँ पे ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स करोगे और जहाँ पे भी आपको नाम लिखना हो वहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ कर सकते हो और उसमें मैटर टाइप कर सकते हो। जैसे मान लो अपन को यहाँ पे नाम लिखना है डेट एंड टाइम, तो यहाँ पे टाइप कर देते हैं डेट। तो इस प्रकार अपन कहीं पे भी टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करके यूज कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है वर्ड आर्ट। वर्ड आर्ट का यूज होता है स्टाइलिश कोई भी नाम लिखना हो तो उसके लिए। जैसे मान लो आपने यहाँ पे ये नाम लिख रखा है, इसको स्टाइलिश बनाना है, अलग अलग आर्ट में दिखना है, तो अपन यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, वर्ड आर्ट पे क्लिक करेंगे, किस स्टाइल में लिखना है वो स्टाइल सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। तो यहाँ से जो भी आपने नाम लिखा था वो स्टाइल में शो होने लग गया। अब आपने जो नाम लिख रखा है उसकी स्टाइल चेंज करना है तो आप यहाँ से स्टाइल चेंज कर सकते हो। उसके बाद में वर्ड आर्ट के बाद में लास्ट ऑप्शन आता है ड्रॉप कैप। ड्रॉप कैप का यूज होता है जैसे कोई भी न्यूज़पेपर वगैरह होता है उसमें हर पैराग्राफ का पहला अक्षर बड़ा किया होता है तो उसको बोलते हैं ड्रॉप कैप। जैसे मान लो यहाँ पे ये थीम नाम है, इसमें टी को बड़ा करना है तो अपन ड्रॉप कैप की सहायता से कर सकते हैं। सबसे पहले उस वर्ड पे क्लिक करना है, उसके बाद में इंसर्ट में जाना है, ड्रॉप कैप पे क्लिक करना है और आप लाइन के अंदर लाना चाहते हो या बाहर लगाना चाहते हो टी को वो सेलेक्ट करना है और यहाँ से ओके करना है। तो जिसे अपन ओके करेंगे देखो टी यहाँ पे ड्रॉप कैप के रूप में तीन लाइनों में हो गया। अगर इनकी लाइनें कम ज़्यादा करनी है तो वो भी कर सकते हैं। मान लो तीन की जगह दो लाइन करनी है तो ड्रॉप कैप पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन पे आएंगे और यहाँ से भी अपन क्या कर सकते हैं, तीन की जगह दो कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं। तो देखो टी दो लाइनों में आ गया। तो इस प्रकार अपन ड्रॉप कैप का यूज कर सकते हैं। उसके बाद में ऑप्शन आता है सिग्नेचर लाइन। सिग्नेचर लाइन का यूज होता है कि डॉक्यूमेंट में राइटर से संबंधित कोई डिटेल डालनी हो या सिग्नेचर वगैरह डालना हो तो उसके लिए अपन सिग्नेचर लाइन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपन यहाँ पे अपन डिटेल डालेंगे राइटर से संबंधित। जैसे मान लो किसका सिग्नेचर करना है अपन को, उसका नाम डालते हैं सबसे पहले।
उसके बाद में अपन टाइटल डालते हैं कि किससे संबंधित अपना डॉक्यूमेंट है, जैसे मान लो अपन ms word डाल देते हैं। उसके बाद में अपन ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं और ओके करेंगे। तो जैसे अपन ओके करेंगे तो उस नाम से संबंधित सिग्नेचर लाइन यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगी। उसके बाद में ऑप्शन आता है date and time. Date and time का यूज होता है कि आप जहाँ पे भी काम कर रहे हो वहाँ पे करंट डेट एंड टाइम डाल सकते हो। तो उसके लिए डेट एंड टाइम पे क्लिक करना है और यहाँ पे किस फॉर्मेट में डेट एंड टाइम इंसर्ट करना चाहते हो वो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। तो जैसे अपन ओके करेंगे तो यहाँ पे देखो आज की डेट एंड टाइम इंसर्ट हो जाएगी। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का यूज होता है कि आप ms word में काम कर रहे हो और आपको जैसे एक्सेल दिखाना है या मान लो पावर पॉइंट की कोई स्लाइड दिखानी है या पेंटिंग की कोई फोटो लगानी है तो उसके लिए अपन ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। किस प्रोग्राम में काम करना है वो प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। बिटमैप इमेज का यूज होता है पेंटिंग के लिए। अब पेंटिंग पे क्लिक कर दिया और ओके कर दिया तो यहाँ पे आपके सामने पेंटिंग ओपन हो जाएगी। अब आप पेंटिंग में जो भी आकृति बनाओगे वो आकृति अपनी ms word में इंसर्ट हो जाएगी। जैसे मान लो ये कलर दे रहे हैं अपन, उसके बाद में ये आकृति बना रहे हैं अपन, आकृति में कलर डाल रहे हैं, जैसे ये कलर डाल दिया तो इसको जैसे बंद करोगे तो ये अपनी ms word में इंसर्ट हो जाएगी। तो ये यूज होता है ऑब्जेक्ट का। उसके बाद में लास्ट में ऑप्शन आता है सिंबल ग्रुप का। अब सिंबल ग्रुप में दो ऑप्शन है, एक तो है इक्वेशन, एक है सिंबल। तो सिंबल का तो नॉर्मली यूज होता है कि आप ms word में कोई भी सिंबल यहाँ से इंसर्ट कर सकते हो। एक तो इनमें से सिंबल इंसर्ट कर सकते हो, इसके अलावा मोर सिंबल पे क्लिक करोगे और यहाँ से कोई भी सिंबल इंसर्ट कर सकते हो। आपको लैंग्वेज वगैरह चेंज करनी है तो यहाँ से फॉन्ट चेंज करोगे, हिंदी का फॉन्ट लोगे तो हिंदी के सिंबल आ जाएंगे, इंग्लिश का लोगे तो इंग्लिश के सिंबल आ जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है इक्वेशन। इक्वेशन का यूज होता है कोई भी फॉर्मूले इंसर्ट करना हो तो अपन इक्वेशन का यूज करते हैं। जैसे मान लो कोई भी मैथ का फॉर्मूला अपन को यहाँ पे दिखाना है तो अपन सबसे पहले इक्वेशन पे जाएंगे और यहाँ से अपन फॉर्मूला इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लो इक्वल टू लगा दिया, उसके बाद में अपन को जैसे एक बटा दो लिखना है तो यहाँ से किस फॉर्मेट में लिखना है वो फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे टाइप कर सकते हैं जैसे वन और नीचे कर सकते हैं टू। उसके बाद में मान लो अपन को इंटू लगाना है या कोई और भी सिंबल लगाना है, नॉट इक्वल टू लगाना है तो वो आप यहाँ से लगा सकते हो। उसके बाद में कोई भी फॉर्मूला इंसर्ट करना है, किस प्रकार करना है तो वो सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा आपको फॉर्मूले बने बनाए भी मिल जाते हैं इक्वेशन में। तो इंसर्ट पे जाओ, वापस इक्वेशन पे ऑप्शन पे आना है और यहाँ से कोई भी फॉर्मूला आप ले सकते हो। तो इस प्रकार अपन इक्वेशन का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार अपन ms word में insert Ribbon tab का यूज कर सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार के और भी वीडियो आप देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और लास्ट वीडियो देखने के लिए एंड स्क्रीन पे क्लिक कीजिए।